नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए जानते हैं आज 2 अगस्त की बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। साथ ही डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की पहली खबर है कि नई संसद की छत से पानी लीक, नीचे बाल्टी रखी। एक साल पहले बनकर तैयार हुई नई संसद की छत से पानी लीक होने का एक वीडियो सामने आया है। इसमें दिखाई दे रहा है कि संसद की लॉबी में पानी गिर रहा है और उसके नीचे एक बाल्टी रखी है जिसमें पानी जमा हो रहा है। यह वीडियो कांग्रेस के मणिकम टैगोर ने शेयर कर सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, संसद के बाहर पेपर लीक और अंदर पानी लीक। इसे लेकर लोकसभा सचिवालय ने कहा कि ग्रीन संसद की अवधारणा को ध्यान में रखते हुए संसद भवन के कई हिस्सों में कांच के गुंबद, ग्लास डोम लगाए गए हैं ताकि नेचुरल लाइट आ सके। इसमें लॉबी भी शामिल है। बुधवार को भारी बारिश के बाद ग्लास डोम को सील करने के लिए लगाया गया पदार्थ हट गया था, जिसके चलते पानी का रिसाव हुआ। हालांकि इसे अब ठीक कर लिया गया है। Lucknow में लड़की से बदसलूकी, दो आईपीएस हटाए गए। Lucknow में सड़क पर भरे पानी को लड़की पर उछालने और बदसलूकी करने की घटना के बाद सरकार ने गुरुवार 1 अगस्त को दो आईपीएस, एक एसीपी का हटा दिया। इसके अलावा प्रभारी समेत पूरी पुलिस चौकी को सस्पेंड कर दिया। यह मामला विधानसभा में भी उठा। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा, मेरे पास पूरी लिस्ट आई है। पहला अपराधी पवन यादव, दूसरा मोहम्मद अरबाज। कॉमर्शियल सिलेंडर साढ़े आठ रुपए तक महंगा। 19 किलो वाला कॉमर्शियल सिलेंडर रुपए तक महंगा हो गया है। दिल्ली में दाम अब बढ़कर सोलह सौ बावन हो गए हैं। पहले ये सोलह सौ छियालीस में मिल रहा था। कोलकाता में यह बढ़कर सत्रह सौ चौंसठ में मिल रहा है। पहले इसके दाम सत्रह सौ छप्पन रुपये थे। मुंबई में सिलेंडर पंद्रह सौ अट्ठानबे रुपये से सात रुपये बढ़कर सोलह सौ पाँच रुपये का हो गया है। चेन्नई में सिलेंडर अठारह सौ सत्रह रुपये का मिल रहा है। हालांकि चौदह किलो वाले घरेलू गैस सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। दिल्ली में यह आठ सौ तीन और मुंबई में आठ सौ का मिल रहा है। श्री Krishna Janmabhoomi case में मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज। मथुरा में श्री Krishna Janmabhoomi शाही ईदगाह विवाद मामले में हाईकोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने गुरुवार को यह फैसला सुनाया। हाईकोर्ट ने कहा कि हिंदू पक्ष की ओर से दायर अठारह याचिकाएं एक साथ सुनी जाएंगी। Pooja Khedkar की अग्रिम जमानत खारिज, ट्रेनी आईएएस अफसर रही Pooja Khedkar की अग्रिम जमानत याचिका दिल्ली कोर्ट ने खारिज कर दी है। पटियाला हाउस कोर्ट ने गुरुवार एक अगस्त को दिल्ली पुलिस को आदेश दिया कि UPSC परीक्षा में फर्जीवाड़ा करने वाले बाकी कैंडिडेट्स की भी जांच की जाए। साथ ही अगर UPSC के किसी कर्मचारी ने पूजा की मदद की हो तो उसकी भी जांच हो। Pooja Khedkar पर उम्र, माता-पिता की गलत जानकारी, पहचान बदलकर तय सीमा से ज्यादा बार सिविल सर्विसेज का एग्जाम देने का आरोप था। UPSC ने दस्तावेजों की जांच के बाद पूजा को सीएसई 2022 नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया था।
इसके बाद UPSC ने उनके खिलाफ एफआईआर कराई थी। आईटीआर फाइलिंग की deadline हुई खत्म, अब पाँच हजार तक फीस लगेगी। इनकम टैक्स फाइल करने की deadline खत्म हो गई है। वित्त वर्ष 2023-24 के लिए अब तक सात करोड़ से ज्यादा आईटीआर फाइल किए गए हैं। आखिरी दिन यानी 31 जुलाई 2024 को शाम सात बजे तक 50 लाख से ज्यादा आईटीआर दाखिल किए गए हैं। जिन लोगों ने अभी तक आईटीआर फाइल नहीं किया है, उन्हें अब आईटीआर भरने के लिए late fees देनी होगी। इंडिविजुअल टैक्स पेयर की सालाना आय पाँच लाख रुपए से ज्यादा है तो पाँच हजार रुपए फीस लगेगी। अगर कमाई पाँच लाख रुपए से कम है तो एक हजार रुपए लगेंगे। झारखंड BJP के 18 विधायक विधानसभा से निलंबित। झारखंड विधानसभा के monsoon सत्र के पांचवें दिन भी हंगामा हुआ। सुबह कार्यवाही शुरू होते ही BJP के विधायकों ने हंगामा किया, जिसके बाद विधानसभा अध्यक्ष रविंद्र महतो ने BJP के 18 विधायकों को monsoon सत्र से दो दिन के लिए निलंबित कर दिया है। दो अगस्त दोपहर दो बजे तक के लिए विधायकों को सस्पेंड किया गया है। Tamil Nadu में NIA की 20 ठिकानों पर छापेमारी। Tamil Nadu में गुरुवार को नेशनल इन्वेस्टिगेशन NIA ने पीएमके नेता रामलिंगम की हत्या की जांच के सिलसिले में Tamil Nadu में 15 और कराईकल में एक ठिकाने पर छापेमारी की। रामलिंगम ने प्रतिबंधित संगठन पीएफआई की धर्मांतरण गतिविधियों का विरोध किया था, जिसके चलते तंजावुर में 2019 में उनकी हत्या कर दी गई थी। स्वप्निल ने डेब्यू Olympics में मेडल जीता। मेडल जीतने के बाद स्वप्निल ने कहा, फाइनल में मैंने चार सौ इक्यावन पॉइंट चार पॉइंट हासिल किए। मुझे काफ़ी खुशी हो रही है कि मैं देश के लिए मेडल जीता। फाइनल के दौरान काफ़ी नर्वस था, धड़कनें तेज हो गई थीं। रेल मंत्री बोले, हम काम करते हैं, रील नहीं बनाते। संसद के monsoon सत्र का गुरुवार को नौवां दिन है। लोकसभा में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने ट्रेनों की सेफ्टी पर बात की। इस पर विपक्ष ने ताज़ा हादसों पर सवाल पूछा और हंगामा किया। रेल मंत्री ने कहा, हम रील बनाने वाले नहीं, काम करने वाले लोग हैं। जो लोग यहाँ चिल्ला रहे हैं उनसे पूछा जाना चाहिए कि सत्ता में रहने के अट्ठावन सालों में वे एक किमी दूर भी स्वचालित ट्रेन सुरक्षा एटीपी क्यों नहीं लगा पाए। आज वे सवाल उठाने की हिम्मत करते हैं। पूर्व cricketer Anshuman Gaekwad नहीं रहे। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और टीम इंडिया के हेड कोच रहे Anshuman Gaekwad का बुधवार देर रात को इकहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया है। वे लंबे समय से ब्लड कैंसर से पीड़ित थे। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने गायकवाड़ के इलाज के लिए एक करोड़ रुपए की मदद भी की थी। इसके अलावा गायकवाड़ के लिए उन्नीस सौ तिरासी वर्ल्ड कप विजेता टीम के सदस्यों ने भी मदद की थी।
Jammu Kashmir के सांबा में पाकिस्तानी घुसपैठिया मारा गया। Jammu & Kashmir के सांबा जिले में भारत पाक बॉर्डर पर bsf के जवानों ने एक पाकिस्तानी घुसपैठिए को मार गिराया है। bsf के आईजी डी के बूरा ने गुरुवार को बताया कि घुसपैठिए को बुधवार रात करीब 10 बजे खोरा पोस्ट के पास भारतीय इलाके में घुसते देखा गया। bsf जवानों की चेतावनी के बाद भी घुसपैठिया नहीं रुका, जिसके बाद फायरिंग में वह मारा गया। हरियाणा के शूटर सरबजोत सिंह दिल्ली पहुंचे। पेरिस Olympics में 10 मीटर मिक्स डबल शूटिंग में कांस्य पदक जीतने वाले अंबाला के खिलाड़ी सरबजोत गुरुवार को भारत लौटे। उनका दिल्ली एयरपोर्ट पर ढोल नगाड़ों के साथ जोरदार स्वागत किया गया। सरबजोत का परिवार धीन गांव में बेटे के लौटने का इंतजार कर रहा है। प्रोटोकॉल के चलते आज सरबजोत दिल्ली में ही रहेंगे। वायनाड में landslide, अब तक दो सौ तिरासी मौतें। केरल के वायनाड में तेज बारिश के बाद landslide में मरने वालों की संख्या दो सौ तिरासी हो गई है। एक सौ तीस लोग अस्पताल में हैं, जबकि दो सौ चालीस से ज्यादा लोग आज तीसरे दिन भी लापता हैं। मौसम विभाग ने आज गुरुवार को फिर से वायनाड में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। डिजास्टर मैनेजमेंट टीम ने फिर से कुछ जगहों पर landslide का खतरा जताया है। BCCI की आईपीएल टीम मालिकों के साथ मीटिंग हुई। आईपीएल के नए सीजन से पहले भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने बुधवार को मुंबई में सभी दस टीमों के मालिकों के साथ मीटिंग की। मीटिंग के बाद जारी एडवाइजरी में BCCI सचिव जय शाह ने कहा, भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने बुधवार को आईपीएल के आगे के सीजन से संबंधित कई विषयों पर दस फ्रेंचाइजी के मालिकों के साथ बातचीत की। उन्होंने बयान में आगे कहा, फ्रेंचाइजी मालिकों ने खिलाड़ियों के रेगुलेशन और लाइसेंसिंग, गेमिंग सहित कई कॉमर्शियल पहलुओं पर पर फीडबैक दिया है। तो दोस्तों, यह थी आज की बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कौन से जिले से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए।